हलो फैमिली नमशकार कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे मैं सीमा अगरवाल आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे यूटूब चाहना टाइनी फीट्स पर तो फ्रिंट्स आज की वीडियो बहुत जादे इंपॉडेंट होने वाली है आज की इस वीडियो मे में कोई भी डवलपमेंट पे इफेक्ट ना पड़े बच्चे का डवलपमेंट बहुत ही अच्छे से फास्ट हो और बच्चे का वेट भी काफी तेजी से काफी अच्छा वेट बड़े आपकी स्लीपिंग पोजिशन काफी हता की डिसाइड करने में हेल्प पर सकती है कि बच्चे का वेट कैसा होगा बच्चे का डवलपमेंट कैसा होगा तो ये वीडियो बहुत ही जादा है फ्रेंट्स जरूर देखना अगर आप प्रेगिन्ट है प्रेगिन्सी में स्लीपिंग पोजिशन किस तरह से होनी चाहिए क्या गलतियां आप कर जाती है जिसकी वेस स बच्चे का विकास सए नहीं हो पाता बहुत भा मिस्कारिज भी हो जाते है तो लास टत देखी का फ्रेंट्स वीडियो अच्छी तरगे तो वीडियो को लाइक कर देंगा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो क्लि tänल BIG सब्सक्रीब करेंगा साथे साथ आप मुझे Facebook, Instagram पर भी जरूर फोलो करिएगा मैं लिंक आपको description में दे दूँगी तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरह जब एक महिला pregnant होती है तो उसके मन में सवाल जरूर सताता हो चिंता भी लगा रहती है कि मेरे बच्ची का विकास अच्छे से होना चाहिए और बच्ची का डर्लमेंटा भी साइश से होना चाहिए और बच्ची का वेट अच्छे का थो सह Kommt प्रिग्नेंसी में आपको आज ही बंद कर देनी चाहिए अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को पूरा देखेगा फ्रेंड्स आपको बहुत ज्यादा है तो इस टार्टिंग का जो फर्स्राइमेस्टर होता है वह बहुत इंपॉडेंट होता है तो यहां प स्टार्टिंग के कुछ दिनों में आप सो सकते हैं जब तक आपका पेट आगे नहीं आता बढ़ता नहीं है क्योंकि बच्चे का यहां पर जो साइट होता है और अगर बच्चे का मैंने बताया जैसे कि पोजिशन काफी नीचे है तो आपको पेट के बाल सोने से बचना च चाहिए वह सारी महिलाओं की आदत होती है कि उक्दम सीदा सोने की आदत होती है तो अगर आपके पेट पर और बहार पड़ेगा तो देखे बच्चे की विकास बढ़ाप्मेंट पर बहुत बुरा एफेक्ट पड़ता है तो इस पोजिशन से भी आपको बचना साहींस पर लगर हमाई प्रेंस को आपके मिन नहीं तो पुमने जानी बिच्चे को नहीं हमाएं प्रेगनसी में चाहिए मिलREAM US बच् 가지 regard . तो इस बास को आपको बचना है प्रेविस से लेकर 9 महीने तक जिस पोजिशन में सोना चाहिए वो बहुत ही बैस टैस पे कोई भी बैड एफेक्ट नहीं है आपको ज़्यादा तर बाइंग करवट लेकर ही सोना चाहिए बैइंग करवट सोने के वज़े से आपके बच्चे बतानी में उसमें व्लड फ्लो अच्छे से जाता है तो बच्चे को भी अच्छे से ब्लड फ्लो जाएगा और ओग्षिजन लेवल अच्छह रहेगा तो इस बात का आपको ध्यान रखना है जादतार आपको pregnancy के time पर left करवट लेकर ही सोना है सारी महिला कि यहां पर query हो सकते हैं कि क्या पूरे एक ही कौन से एक ही position में सोना impossible है बहुत सारी महिला को रात में नीद नहीं आती है तो वह कहते हैं कि एक ही position में कैसे सो सकते हैं आपने खाना खाया यह भी अच्छे से डाइजेस होगा वचे को ज़रूरी चीजे आप पहुंचने चाहिए तो भी अच्छे से पहुंचेगी लिए आपको नीद नहीं आते हैं तो दिख नीद के लिए आपको comfort रहने के लिए पेरों के नीचे तक्या रख सकते हैं और एक maternity pillow आता है उसका यूज कर सकते हैं इसके विए से आपको पेट को काफी support मिलेगा, comfort आप फील करेंगा और आपको नीद आएगी इस चीज का धिहान दखें प्रेकंशी में जो best position होती है वो left side ही होती है आप right side भी करके सो सकते हैं बट आपको उल्टे सोने से बचना है और आपको सीधा नहीं सोना है सीधा से रुटा सोने के वज़े से बच्चे को बहुत ज्यादे है congestion होता है और यह बिएसी के टान पे बहुत ही बैड पोजिशन है and thank you for watching this video.